तो भाई लोग कैसे हो? तो यार आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में इसी सिंपल सी dc motor को बहुत ही ज़्यादा हाई स्पीड मोटर बनाना सिखाऊंगा। और फ्रेंड्स ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, मतलब मैं कोई फेक वीडियो नहीं बनाता। तो फ्रेंड्स इस मोटर को आप drone बनाने में बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर है, पर वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि इसमें मैं हर चीज़ बताऊंगा आपको कि मतलब इस मोटर की स्पीड क्यों स्लो होती है और आप किस तरीके से इन्हें हाई कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि आप drone आसानी से बना सकें। तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दो। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना, ताकि आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स इसे मतलब मैं चेक करके दिखा दे रहा हूँ पहले तो। तो फ्रेंड्स पहले मैं एक फ़ैन ले रहा हूँ जिसे मैं इसके ऊपर अटैच कर दूँगा, इसके रोटर के ऊपर। तो फ्रेंड्स मतलब पहले मैं चेक करके दिखाऊंगा कि इसकी स्पीड कितनी है, फिर आपको लास्ट में भी बताऊंगा, तो मतलब एक शॉकिंग रिजल्ट मेरे सामने आएगा, तो देखना ज़रूर हो। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैं एक टू पॉइंट फोर वोल्ट की बैटरी ले ले रहा हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसकी आवाज़ सुनिए फ्रेंड्स, ये कितनी स्लो चल रहा है, मतलब ये drone बनाने के बिल्कुल भी काबिल नहीं है। और फ्रेंड्स ये स्पीड भी बहुत देर में पकड़ रहा है। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल भी काबिल नहीं है drone बनाने के। तो फ्रेंड्स कोई बात नहीं, जब तक मैं आपके साथ हूँ तो दिक्कत किधर आ रही है। तो फ्रेंड्स ये देखिए अभी तो ये बहुत स्लो चल रहा है, पर कोई बात नहीं, मैं मतलब आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा, वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, तो आपको मतलब बढ़िया से समझ आ जाएगा और घर पे आप बढ़िया से बना भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए एक मेरे पास मोटर है, ये मैंने हेलीकॉप्टर में से निकाली थी, rc helicopter में से। तो फ्रेंड्स ये है तो साइज़ में इतनी ही, पर इसकी स्पीड देख के आप शॉकिंग मतलब शॉक हो जाओगे कि इतनी ज़्यादा स्पीड इसकी कैसे है। और मैं उसी बैटरी पे इसे चला के दिखाऊंगा टू पॉइंट फोर वोल्ट पे ही, मतलब मैंने कोई वीडियो यहाँ से कट नहीं की, इसीलिए कि आपको कोई शक ना हो। तो फ्रेंड्स इसकी आवाज़ सुनिएगा, आपको पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसे चलाया तो मतलब पंखा उड़ ही गया इतनी तेज़, पर आप इसकी आवाज़ सुनिए तो आपको पता चलेगा। तो फ्रेंड्स अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि मतलब वोल्टेज वही है, मोटर का साइज भी वही है, तो स्पीड क्यों कम है उस मोटर की। तो फ्रेंड्स आगे वीडियो ज़रूर देखना, मतलब मैं कह रहा हूँ आपकी स्पीड इतनी ही करके दिखाऊंगा मैं। तो फ्रेंड्स अब मैं इसके अंदर का राज आपको दिखाऊंगा, तो मतलब बाहर से तो ये इक्वल ही है, अंदर का राज आपको बताऊंगा कि मतलब इसकी स्पीड क्यों इतनी स्लो है और इसकी स्पीड कित-, क्यों इतनी हाई है। तो फ्रेंड्स उसके लिए मुझे पहले मोटर को खोलना होगा, तो मैं मोटर को खोल के रखा था, तो इसको आसानी से अब मैं निकल जाएगी ये। तो फ्रेंड्स अब मैं इसको बाहर निकाल ले रहा हूँ इसके आर्मेचर को। तो फ्रेंड्स आर्मेचर तो ठीक ठाक है, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, पर दिक्कत वाइंडिंग में है। तो फ्रेंड्स इसकी वाइंडिंग तो ठीक ठाक कंपनी वालों ने की है, मतलब ज़्यादा स्पेस नहीं छोड़ी है। तो फ्रेंड्स इसमें भर के वाइंडिंग तो की है, पर दूसरी वाइंडिंग मैं आपको दिखाऊंगा इस मोटर की, तो आपको पता चलेगा कि हाँ मतलब क्या फ़र्क है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस मोटर का रोटर, तो मैंने इसकी कॉपर वायर थोड़ी खोल रखी है, मुझे ज़रूरत थी। तो फ्रेंड्स इसकी कॉपर वायर देखिए और इसकी कॉपर वायर देखिए, तो फ्रेंड्स ज़मीन आसमान का अंतर है, मतलब वो कॉपर वायर तो इतनी बारीक है कि आप उसे ढंग से देख भी नहीं पा रहे होंगे कैमरे में। तो मैं इसे खोल ले रहा हूँ एक बार तो आपको समझ आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अब मैं इसे कंपेयर करके दिखाऊंगा इस वाली कॉपर वायर और इस वाली कॉपर वायर से। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मुझे तो लग रहा है शायद ये दस गुना ज़्यादा मोटी होगी ये कॉपर वायर। तो फ्रेंड्स ये पतली वायर इसलिए लगाई है कि मतलब ये बैटरी को कम खाए और मतलब धीरे धीरे चलती रहे। तो अगर इससे मैं मोटी कॉपर वायर लगाएंगे तो ये स्पीड बहुत ज़्यादा लेगी और वोल्टेज कम वोल्टेज पे भी बहुत ज़्यादा स्पीड देगी। पर इस पतली वाली वायर को वोल्टेज ज़्यादा देनी होगी स्पीड ज़्यादा करने के लिए। तो फ्रेंड्स इसीलिए ये पतली सी वायर लगा देते हैं ताकि मतलब ये धीरे धीरे चलती रहे। तो फ्रेंड्स अब मैं इस कॉपर वायर को इसमें वाइंडिंग करूँगा। ये मेरे पास दूसरी कॉपर वायर है, ये मार्केट से मैं ख़रीद के लाया था। आप पाँच दस रुपये में आपको दे मीटर डेढ़ मीटर ले लेना होगा। तो फ्रेंड्स पहले तो आप इस पतली वायर को मैं निकाल दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने वीडियो कट कर दी तो मैंने इसे आसानी से निकाल लिया। तो फ्रेंड्स आपको भी ये वायर निकाल लेनी होगी। और इसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स ये कितनी मोटी वायर है, इसे मैं इसके ऊपर वाइंडिंग करूँगा इस कॉपर वायर की इस आर्मेचर के ऊपर। तो फ्रेंड्स वाइंडिंग बहुत ही ज़्यादा आसान है, मतलब मैं आपको समझा दूंगा, बढ़िया से कॉपी के भी ऊपर समझा दूंगा बना के। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो हमें अभी तक मज़ा आ रहा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो फ्रेंड्स अब मैं इसमें वाइंडिंग करूँगा। तो फ्रेंड्स अब मैं अभी मैं इसमें राउंड दूंगा ताकि हमारा आर्मेचर कहीं से भी खाली ना दिखे और मैग्नेटिक फील्ड बहुत तगड़ी बने। तो फ्रेंड्स इसमें सब मैग्नेटिक फील्ड का ही खेल है। तो फ्रेंड्स मैंने इसमें थर्टी सेवन टर्न्स दिए हैं एक मतलब एक साइड में। इसमें थ्री साइड है ना, थ्री कॉइल बनेंगी। तो फ्रेंड्स मैंने एक कॉइल में थर्टी सेवन टर्न्स दिए हैं। तो फ्रेंड्स ये वायर की थिकनेस और थिननेस में मतलब फ़र्क करता है। जैसे वो पतली वायर थी तो उसमें पता नहीं कितने सौ टर्न्स दिए होंगे तब जाके एक कॉइल भरी होगी। तो फ्रेंड्स ये मोटी ज़्यादा वायर है तो मुझे कम ही टर्न्स देने होंगे। आप इससे भी ज़्यादा मोटी वायर्स ले सकते हैं, बस इतनी ही लेना है कि मतलब वो मुड़ जाए। तो मतलब इतनी भी मोटी मत ले लेना कि वो मुड़े ही ना, पर कोई बात नहीं, मैं थर्टी सेवन टर्न्स दे दिया हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स अब मैं इस वायर को कट कर लूँगा। मैं तीनों कॉइल में थर्टी सेवन टर्न्स दे दूँगा। तो मतलब फ्रेंड्स थर्टी सेवन टर्न्स एक कॉइल में, थर्टी सेवन टर्न दूसरी में और थर्टी सेवन तीसरी में। तो फ्रेंड्स इन तीनों में मैं कुछ इसी तरीके से टर्न्स दे दूंगा जैसे मैं फर्स्ट कॉइल में दिया हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने तीनों में thirty seven, thirty seven, thirty seven turns दे दिए। तो फ्रेंड्स आप कोई भी गिनती कर सकते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि थर्टी सेवन कंपलसरी है। तो फ्रेंड्स अब मैंने इसे देखिए शोल्डरिंग कर लिया है मतलब बड़ी जल्दी, पर आपको समझाया कुछ नहीं। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, मैं आपको अभी कॉपी पे समझाऊंगा तो आपको बढ़िया समझ आएगा, ऐसे समझ नहीं आ रहा था। तो फ्रेंड्स ऐसे तो मुझे भी समझ नहीं आ रहा था, इसीलिए आपको मैं समझाना ठीक नहीं समझा। तो फ्रेंड्स अब मैं कॉपी में समझाऊंगा तो आपको बढ़िया समझ आ जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए इसमें तीन कॉइल्स हैं। तो फ्रेंड्स मैं कॉपी पे भी जूम करके आपको दिखा दे रहा हूँ।
तो फ्रेंड्स इस पर भी मैं थ्री थ्री कॉइल्स बना लूँगा। तो फ्रेंड्स ये पहली, ये दूसरी और ये तीसरी। तो फ्रेंड्स इसकी दो वायर निकलेंगी और फ्रेंड्स इसकी दो वायर निकलेंगी और इसकी दो वायर्स निकलेंगी। तो फ्रेंड्स अब ये तीन पॉइंट भी हैं जिन्हें हमें जहाँ पे इन छः कॉपर वायर के एंडिंग और स्टार्टिंग पॉइंट को हमें शोल्डरिंग करना होगा। ये देखिए फ्रेंड्स ये तीन पॉइंट है जो ये यहाँ पे हमें शोल्डरिंग करना होगा। तो फ्रेंड्स अब मैं बता दूँ कि मतलब ये तो स्टार्टिंग पॉइंट है कॉइल का और ये फ्रेंड्स एंडिंग पॉइंट है कॉइल का। तो फ्रेंड्स आपको एंडिंग पॉइंट लेना होगा। तो फ्रेंड्स मैं फिर से आपको बता दूँ, ये है स्टार्टिंग पॉइंट और ये कॉइल घूम के जाएगी और ये है एंडिंग पॉइंट। तो फ्रेंड्स आपको स्टार्टिंग और एंडिंग को मिलाना होगा। ये है इसका एंडिंग पॉइंट और वो है स्टार्टिंग पॉइंट। तो फ्रेंड्स ये फिर से एंडिंग पॉइंट और ये है स्टार्टिंग पॉइंट इसका, इस वाली कॉइल का। तो आपको मिला देना होगा। तो फ्रेंड्स ये फिर से है एंडिंग पॉइंट और वो है स्टार्टिंग पॉइंट। तो फ्रेंड्स ये कुछ इस तरीके से आपको कनेक्ट हो जाएंगी। और फ्रेंड्स ये रोटर के ऊपर आपको तीन ये कमोडेटर दिखेंगे जो कि करंट को रिवर्स करते हैं। तो फ्रेंड्स ये इससे कनेक्टेड होते हैं तीनों। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से आपका कनेक्शन ये कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको समझ आ जाएगा, आ गया होगा, पर नहीं समझाया तो आप मुझे कमेंट करके भी कह सकते हैं, मैं आपको वहाँ भी समझा दूँगा। तो फ्रेंड्स अब, अब चेक करने के लिए मैं इस आर्मेचर को इस मोटर के अंदर फिक्स कर दूँगा। तो फ्रेंड्स ये मैं पीछे वाला हिस्सा भी इसमें लगा दूँगा। तो फ्रेंड्स अब मैं जब इसको मोटर को चला के दिखाऊंगा तो एक बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग रिजल्ट हमारे सामने आएगा। तो फ्रेंड्स इसकी स्पीड देख के आप हैरान हो जाओगे। तो फ्रेंड्स अब मैं इसे 2.4 वोल्ट की वही वाली बैटरी से चला के दिखाऊंगा। मैंने इसे चार्ज नहीं की, वैसे ही वो बैटरी थी, मैं वीडियो तुरंत ही बनाया था। तो इसकी आवाज़ सुनो ज़रा। तो फ्रेंड्स मैं इसे रोकने की कोशिश भी कर रहा हूँ तो मतलब ये रुकी नहीं रही, बहुत तेज़ घूम रही है। तो फ्रेंड्स मैं इसमें अब फ़ैन भी लगा के दिखाऊंगा, उसकी आवाज़ सुनना, तो आपको मतलब पता चल जाएगा कि हाँ स्पीड बढ़ी भी है या नहीं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो में नहीं भी पता लग रहा है कि इस पर स्पीड बढ़ी है या नहीं, तो आप इसे घर पे एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना, आपको पता चल जाएगा। मतलब दोबारा से आओगे, सब्सक्राइब करके जाओगे चैनल को। तो फ्रेंड्स आपको आवाज़ सुन के मतलब मेरे को लग रहा है कि समझ तो आ ही गया होगा कि मतलब हाँ ये इसकी स्पीड बढ़ी भी है। तो फ्रेंड्स मैं तो कहता हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मतलब अब आगे के आगे मैं इस मोटर को लेकर बहुत सारी वीडियोस बनाने वाला हूँ, जिसे, जिसमें मैं इस मोटर से drone बनाना सिखाऊंगा। मतलब इसी मोटर का अपग्रेड करूंगा, चारों मोटर का अपग्रेड करूंगा, तो उससे आपको drone भी बनाना सिखाऊंगा। पर इसके बाद आ-, आने वाली वीडियो में मैं सिंगल मोटर से ये चेक करके दिखाऊंगा कि हाँ ये drone बनाने के काबिल है भी या नहीं। तो फ्रेंड्स अभी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो और बेल आइकन भी दबा देना, ताकि वो वीडियोस का नोटिफिकेशन आपकी तरफ पहुंचते रहें, ताकि आप उन वीडियो को मिस ना करो। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और समझ भी आया होगा। अगर यहाँ तक वीडियो देखिए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, हमें मोटिवेशन बहुत मिलता है और आपके सपोर्ट की ज़रूरत भी है हमें अभी।